नमस्कार दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हमारा टॉपिक है प्रमुख कप और ट्रॉफियाँ, जो कि एग्ज़ाम में कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं हॉकी के बारे में कुछ एक दो पॉइंट समझते हैं हॉकी के बारे में कि हॉकी का जो सर्वोच्च संस्था जो है वो फेडरेशन इंटरनेशनल दी हॉकी है, यानी एफ आई एच. क्या है? F I H, federation international de hockey, और इसकी स्थापना अठारह सौ चौरासी में की गई थी। आगे देखेंगे कि हॉकी का पहला विश्व कप बार्सिलोना में आयोजित किया गया था उन्नीस सौ सत्रह में। हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है। और पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का ही नाम चेंज करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न रखा गया है। और ये जो हॉकी का मैच होता है वो सत्तर मिनट का होता है, ये भी याद रखेंगे, सत्तर मिनट का होता है। तो चलिए अब पढ़ते हैं उसके प्रमुख कप के बारे में। तो रंगास्वामी कप किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है रंगास्वामी। आगा खां कप ये भी हॉकी से संबंधित है। महाराजा रणजीत सिंह को सिंह कप भी हॉकी से संबंधित है। ध्यानचंद ट्रॉफी हॉकी से संबंधित है, जिन्हें हॉकी का जादूगर कहा जाता है। नेहरू कप भी ट्रॉफी हॉकी से संबंधित है। वेलिंगटन ट्रॉफी भी हॉकी से संबंधित है और इंदिरा गांधी गोल्ड कप भी हॉकी से संबंधित है। तो एक बार और दोहरा दें, आप सभी को अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो Rangaswamy cup, Aga cup, Maharaja Ranjit Singh cup, Dhyanchand Wellington trophy और इंदिरा गांधी गोल्ड कप, ये सारे जो हैं हॉकी से संबंधित कप है। अब ट्रिक इसमें क्या लगेगा आप सभी देखिए, थोड़ा ट्रिक क्या होगा। अब देखिए इसका ट्रिक की बात करें तो मैंने ट्रिक एक बनाया है, तो हो सके आपको उससे याद हो सकता है। तो ट्रिक ये है कि रंग आए महाराजा ध्यानचंद वेलिंगटन से लाए इंदिरा कप। अब आप बोलेंगे तो यहाँ पे लिख भी सकते हैं, जिससे आप सभी को आसानी हो जाएगा कि हॉकी हॉकी कप जो है किससे संबंधित है। तो देखिए यहाँ पे हम लिख देते हैं, थोड़ा समय लगेगा लेकिन हम यहाँ लिख देते हैं, आप सभी को याद रहेगा। रंग आए, अच्छे से समझिएगा, रंग आए, रंग आए कौन? महाराजा। रंग आए महाराजा, रंग आए महाराजा ध्यानचंद्र, रंग आए महाराजा ध्यानचंद वेलिंगटन, वेलिंगटन से लाए, वेलिंगटन से लाए Indira gold cup, Indira gold cup. तो देखिए यहाँ कितना आसानी से मैंने लिख दिया है ट्रिक को, आप सभी इसे कॉपी में नोट कर लीजिएगा, आसानी हो जाएगा इसे याद करने के लिए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं और उस पर भी देखते हैं ट्रिक कुछ लग सकता है तो लगाएंगे, ठीक है। अगला है फुटबॉल से संबंधित। फुटबॉल से संबंधित कौन-कौन से कप होते हैं वो देखते हैं। तो फुटबॉल से संबंधित है Durand cup, Roy trophy, Ashutosh Mukherjee trophy, Subroto Mukherjee, Mandela trophy, TCM trophy, Euro cup trophy, Copa America cup. तो पहले देखते हैं फुटबॉल के बारे में थोड़ा। तो फुटबॉल का जो खेल का जन्म हुआ था इंग्लैंड में हुआ था और भारत में पहला फुटबॉल क्लब जो हुआ था वो उसका नाम था डलहौजी क्लब। विश्व का सबसे बड़ा फुटबॉल संस्था किसे कहते हैं? तो फीफा को कहते हैं, इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन, फीफा, फीफा। तो ये फुटबॉल का होता है संस्था, इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन फीफा है। और इसमें देखिए तो पहला जो फुटबॉल का पहला विश्व कप हुआ था वो कहाँ हुआ था? उरुग्वे में हुआ था, याद रखेंगे, उरुग्वे, उरुग्वे में हुआ था। अब कब हुआ था? तो उरुग्वे में हुआ था 1930 में हुआ था। और विजेता टीम कौन रहा था? तो ये उरुग्वे ही रहा था, विजेता टीम उरुग्वे ही रहा था, इसको ध्यान में रखेंगे। अब देखिए इसमें तो कोई ट्रिक अभी मैं नहीं बना पा रही हूँ, तो इसमें सिर्फ नाम ही है तो आप नाम याद कर सकते हैं इसको। तो डुरंड कप जो है फुटबॉल से संबंधित है, डुरंड कप फुटबॉल से संबंधित है। रॉय ट्रॉफी यहाँ पे देखेंगे बीसी रॉय ट्रॉफी लिखा हुआ है, तो ज़्यादातर देखेंगे तो नाम ही मिलेगा। बीसी रॉय ट्रॉफी है जो कि फुटबॉल से संबंधित है। आशुतोष मुखर्जी ट्रॉफी जो है भी फुटबॉल से संबंधित है। सुब्रतो मुखर्जी देखेंगे तो ये भी फुटबॉल से संबंधित है। अब मंडेला ट्रॉफी भी फुटबॉल से संबंधित है। तो सभी में नाम आप देख रहे हैं तो नाम याद कर सकते। यहाँ पे देखिए डीसीएम ट्रॉफी ये भी फुटबॉल से संबंधित है। यूरो कप ट्रॉफी ये भी फुटबॉल से संबंधित है। कोपा अमेरिका कप ये भी फुटबॉल से संबंधित है। तो इतने फुटबॉल से संबंधित है जिससे मैंने सबको एक एक फ्रेम में इसे कर दिया है ताकि आप सभी को आसानी से याद हो जाए। और सब में नाम है ही है, BC Roy trophy, Subroto Mukherjee trophy, Ashutosh Mukherjee trophy, DCM trophy, Euro cup trophy, Copa America trophy. तो ये सब जो है सभी फुटबॉल से संबंधित है।
तो इसको ध्यान में रखिए और एक दो बार देखेंगे तो ये याद हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। तो अगला टॉपिक है क्रिकेट के ट्रॉफी। तो क्रिकेट में कौन कौन से ट्रॉफी दिए जाते हैं उसके बारे में। तो क्रिकेट में जो ट्रॉफी दिए जाते हैं, Ranji trophy, Irani trophy, Duleep trophy, C K Naidu trophy, Rani Jhansi, Deodhar trophy और बिरला ट्रॉफी। पहले देखते हैं क्रिकेट के बारे में। तो क्रिकेट का खेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो इंग्लैंड को माना जाता है। और क्रिकेट में कुल ग्यारह प्लेयर होते हैं, इसे याद रखेंगे। और क्रिकेट जो पहला टेस्ट मैच खेला गया था ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच खेला गया था, और स्थान कौन सा था? मेलबोर्न था। आगे देखते हैं तो खेल का सर्वोच्च सम्मान संस्था जो है क्रिकेट का आईसीसी है। आप सभी को पता होगा आईसीसी। और आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है? दुबई में है। दुबई, आईसीसी का मुख्यालय दुबई में है। और और क्या देखेंगे इसमें, तो ये जो है क्रिकेट कहाँ खेला जाता है? तो पिच पे खेला जाता है, आप सभी को पता होगा। और ये सब प्रश्न छोटा छोटा है और ये प्रश्न आते रहता है। कहाँ खेला जाता है? पिच पे खेला जाता है। और क्रिकेट में शब्द जो प्रयोग होते हैं उसे भी थोड़ा ध्यान में आप सभी रखेंगे। क्रिकेट में जो शब्द प्रयोग होते हैं, chinaman, batsman, bowler, wicket keeper, cover और mid on, mid wicket, overthrow, gully, third man, hook, hook, ये सारे जो शब्द हैं क्रिकेट से संबंधित है। और ये सारे जो प्रश्न हैं, आप जैसे लगता है कि ये हल्का है, लेकिन ये प्रश्न आते हैं। और किसमें आता है? तो एसएससी के एग्ज़ाम हो या एमटीसी के एग्ज़ाम हो, सीएचएसएल का एग्ज़ाम हो, सीजीएल का एग्ज़ाम हो, तो ये सारे में ये सब प्रश्न पूछे जाते हैं कि हुक शब्द जो है किससे संबंधित है? तो ये क्रिकेट से संबंधित है। बॉलर किससे संबंधित है? तो क्रिकेट से संबंधित है। वह कवर किससे संबंधित है, या फिर मिड ऑन किससे संबंधित है, या फिर क्रिकेट किस कोर्ट पे खेला जाता है, किस परिसर पे खेला जाता है, तो पिच पे खेला जाता है, फील्ड पे खेला जाता है। तो ये सभी ध्यान में रखेंगे आप सभी। और इसका ट्रिक की बात करें कि क्रिकेट के जो कप ट्रॉफियाँ हैं उसका ट्रिक क्या हम लगा सकते हैं, तो इसमें हम ट्रिक ये लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने एक ट्रिक जो लिखा है, देव देवधर में रानी सी के दिया रच रही इतिहास। तो ये एक ट्रिक है, अभी मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ठीक है, आप सभी देख लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे हम ट्रिक लिख देते हैं, थोड़ा एक मिनट का समय लगेगा। तो यहाँ पे हम ट्रिक लिखते हैं, क्या है यहाँ पे ट्रिक, देवधर, बाद में समझाएंगे भी, ठीक है। तो देवधर लिख दिए, देवधर में रानी, देवधर में रानी, देवधर में रानी, सी के देवधर में रानी सी के दिया, देवघर में रानी सी के दिया रच रही, रच रही इतिहास, रच रही इतिहास। अब देखिए इसको कैसे समझना है कि ये क्रिकेट से संबंधित कप के बारे में है। तो देखिए देवधर से क्या होगा, यहाँ पे थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं तो समझ में आएगा। देखिए देवधर, तो देवधर से हुआ देवधर ट्रॉफी, और रानी से हुआ यहाँ पे रानी की झांसी, झा, रानी झांसी ट्रॉफी हो गया रानी से, देवधर से देवधर ट्रॉफी हो गया, और सी के से हो गया सी के नायडू, सी से सी के नायडू, दिया से हो गया दिलीप ट्रॉफी, दिया से दिलीप ट्रॉफी, रच से रणजी ट्रॉफी हो गया, रच से रणजी ट्रॉफी, और इतिहास से क्या हुआ ईरानी ट्रॉफी, इतिहास से क्या हुआ ईरानी ट्रॉफी, और एक है बिड़ला ट्रॉफी, तो याद रखिएगा इसको। तो मैंने कोशिश किया है ट्रिक के पास से संबंधित आपको समझाने का ट्रिक से, आप हो सके कि आप सभी को समझ में आ रहा होगा। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या नेक्स्ट है। थॉमस कप किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो थॉमस कप बैडमिंटन के क्षेत्र में दिया जाता है। उबेर कप भी बैडमिंटन के क्षेत्र में दिया जाता है। होलकर ट्रॉफी ब्रिज के क्षेत्र में दिया जाता है। सेजरा ट्रॉफी पोलो के क्षेत्र में दिया जाता है। बाकर कप गोल्फ के क्षेत्र में दिया जाता है। राइडर कप गोल्फ के क्षेत्र में दिया जाता है। Prince of Wales cup golf के क्षेत्र में दिया जाता है और चाइना कप जिम्नास्टिक के क्षेत्र में दिया जाता है। और देखिए थॉमस कप जो है पुरुषों के द्वारा खेला जाता है, उबेर कप महिलाओं के द्वारा खेला जाता है। ठीक है, तो दोनों में यही अंतर है, थॉमस कप और Uber cup. Thomas cup Uber cup में दोनों में यही अंतर है, तो दोनों ध्यान में रखेंगे। होलकर ट्रॉफी ब्रिज में दिया जाता है, सेजरा ट्रॉफी पोलो में दिया जाता है, सेजरा ट्रॉफी पोलो में, और पोलो में चार खिलाड़ी होते हैं। बाकर कप गोल्फ के क्षेत्र में दिया जाता है, राइडर कप गोल्फ के क्षेत्र में दिया जाता है, Prince of Wales cup golf के क्षेत्र में दिया जाता है, और इसे अमीरों का खेल भी कहते हैं, यानी कि प्रिंस ऑफ वेल्स नाम से ही आपको लग रहा होगा। चाइना कप जिम्नास्टिक में, जिम्नास्टिक के क्षेत्र में दिया जाता है, चाइना कप जिम्नास्टिक के क्षेत्र में। तो ये था हमारा कप महत्वपूर्ण ट्रॉफियाँ और उससे संबंधित खेल। तो कैसा लगा हमारा वीडियो आप कमेंट करके बता सकते हैं, और हमारा ट्रिक जो मैंने बताया, अगर उससे या फिर मेरे वीडियो से आप सभी को हेल्प मिला हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा आप सभी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। और मेरा नेक्स्ट जो टॉपिक होगा क्रिकेट से ही संबंधित होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप सभी। तो चलिए, जय हिंद।